हाई दोस्तों मैं हूँ इतेन्त इच्वानी और मैं इस वक्त हूँ सुजलेंड में सुजलेंड जैसे ही लग रहा है बिल्कुल खूबसूरत यह हमारे देश में ही है और इस जगा का नाम है बदर्वा बदर्वा की खूबसूरती अगर आप लोग देखें तो मैं अपनी आँखों से आपको क्या बता हूँ आप खुद देखिए यह दूर दूर तक कि देखिए ग्लेश्यस हैं और इस वक्त मैं अभी इस मेने में आया हूँ जो की थोड़ा सा जो की हमारे लिए गरम नहीं है ल लेकिन जैसे ही August September होता है यहां की सारे पहाड़ पूरे वाइट हो जाते हैं और आपको ऐसा लगेगा कि आप सुज्जर लेंड में ही हैं तो इस जगह के बारे में बहुत लोगों को पता नहीं मैं चाहता हूँ कि आप सब इस जगह को देखें खुद आके देखें और हैं जैसे मैं गया हूँ घुलडंडा करके जगह हैं वहां तो बर्फी बर्फ है अभी तक बर्फ है तो आप समझ सकते हैं कि आप अगर उस वक्त आएंगे जाब बर्तिला माहौल होगा या बर्त का मौसम होगा तो कैसा रहेगा हुआ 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 ह कि यहां के लोग बहुत अच्छे हैं थैंक्यू यह देखिए मतलब बिना बोले ही यहां पर सब कुछ मिल जाता है तो और आपको क्या चाहिए और मैं जहां अभी जहां पर हूँ उस जगह का भी नाम है मतलब इस वक्त नहीं जहां मैं रह रहा हूं तिल्लीगड इन तो वह है देखने लाइक आप लोग वहां से तो मतलब पूरा बदर्वा दिखता है पूरा मतलब ऊपर ऐसा लगेगा कि आप एक दम एक पहाड़ पे हैं तो बहुत खुब्सूरा जाए है हर मजहब के लोग यहां पर प्यार की भाशा बोले तर्दी इसकी चर्चा दुनिया करती खुद एक्सपिरिंस कीजिए यहां रहे के देखिए यहां के लोगों से मिलिए बहुत पारे लोग हैं बहुत अच्छे लोग हैं और मेरा कहाल है आप ने जो उम्मीद नहीं कियोगी उससे जादा मिलेगा है हिदेन जी आप यहां एक शूटिंग पे हैं अभी तो उस को बिखनी का कई है है तो हम लोगोंने बहुत ही रीयल लोकेशन में शूट किया है मैं जादा पता नहीं पाँंगा स्मेसरी के बारे में या फिल्म के बारे में बट वो लोकेशन स्वेम पैके जाएक हुआ इसंद्पी देखें अब दृते शूब शुग्वयाव सब आपकाण से मैं इनको टीवी देखता आ रहा हूं तो आज सामने इनके साथ शोटिंग भी कर रहा हूं और इनके इंटर्वे भी किया तो आप लगों को दिखाना चाहता था कि यहां बदरवा में क्या क्या है और इनके जबान से जो आप सुन रहे हैं यह प्लीज प्लीज प् झाल झाल